नेक्स्ट मेथद टू प्रपेर हैलोलकेन इस फ्रॉम हैलोजन एक्चेंज मेथड हमारे लिए बोर्ड लेवल के लिए बच्चो बहुत इंपोर्टेंट है होता कि है है हमारे पास अलकाईलहलाईट से हम अलकाईल हलाईट बनाएंगे तो यह special methods है हम क्यूं कर रहे हैं मैं अभी आपको बताता हूँ कि अगर इसकी reaction हमने अलकाईलहलाईट की reaction NAI sodium iodide से करवाई तो होगा कि यह N और यह X क्या हो जाएगा बाहर this positive and this negative will be out that means nax will be out and there is a resulting in the formation of ri हमने क्या बनाया idolkene बना दिया बच्चो क्या बना दिया हमने idolkene, अभी तक हमने जितनी भी reaction करिया halolkene मी, उसमें हमने क्या कर रहा है हर बार x की जगह पर halogen की जगह पर या तो chlorine लिया या फिर क्या लिया, bromine लिया आपने note करा यह चीज बिलकुल करा होगा, ठीक है तो अब हमको alkyl, halide या idolkene बनाने की कुछ special methods दे रखे हैं, तो यह direct नहीं बनते, direct इनको बनाना थोड़ा सा मुश्किल होता है, ठीक है, और fluorine भी direct नहीं बनता, वो भी मैं आपको सिखाने लगा हूँ क्योंकि वो explosive nature का होता है, ठीक है तो इसलिए इसमें सबसे पहले alkyl light दूसरा बनाना पड़ेगा, दूसरा कौन सा अगर x की जिगापर, यहाँ पर हम chlorine लेंगे या फिर क्या लेंगे, bromine लेंगे तो जैसे यह alkyl light बना उसकी हमने sodium iodide से reaction करवा दी तो RI बन जागा, NAX बाहर चल जाएगा यह reaction बच्चो SC tone की presence में होनी है यह चीज़ बहुत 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 important है अपने अपने SC tone जालना बहुत जरूरी है अगर SC tone नहीं डाला तो यह क्या हो जाएगी backward आजाएगी reaction, पीछे को आजाएगी वापस फिर यही बन जाएगा फिर यही बन जाएगा, NAI बन जाएगा और साथ में RX बन जाएगा तो इसको रोकने के लिए to stop the backward reaction कैसे यह जो NACL या NABR होता है यह acetone में insoluble होता है कम-soluble होता है, यह precipitate बना देता है जब precipitate बन गए तो फिर वो RX reaction नहीं कर पाएगा बात के लिए बच्चों यह जो हम एरो के उपर डालते हैं जैसे यह in the presence of catalyst acetone हो गया अना अन्हाइडर, zinc, chloride इनके जो रोल है वो पहचाने बहुत ज़रूरी है यही कुछ चीज़े हैं जो organic or difficult बना देती है ठीक है, so what is the role of acetone in this reaction to stop the backward reaction how it will stop the backward reaction it will react with this NaCl, NaCl और NaBr whatever you can take here it will less soluble in NaX which results in the precipitation बनाता है, तो backward नहीं आएगी reaction ठीक है, एक्जाम्पल की बात करनी है तो CH3Br से बात कर लो यह लिए ज़र, Na आई है और अगर बच्चो किसी वीडियो में हमने किसी lecture में हमने अगर example नहीं लिखी, तो यह आपका कर्तब यह है कि आप खुद से लिखी है नहीं तो notes में जो study material हमने दे रखा है आपको जो आपने आगया ही हो, खोल के रखा हो तो उसमें हमने दे रखिया हर एक के example ठीक है जी, तो चलिए, Na, Br क्या होगा हमारे पास बाहर आ जाएगा, बनेगा क्या CH3I प्लस Na, Br और acetone क्यो डाला है, बच्चो क्यों डाला है इसी तरह कि हमको एक reaction पढ़नी है, स्वाट स्ट्रिक्षिन हमने पढ़नी है, हो सकता है कि आप लोगों को यह स्वाट स्ट्रिक्षिन का हिंट मिल गया हो अभी से, तो इसमें भी क्या होता है हमारे पास Rx की reaction होती है ठीक है, चलिए हम सीदी example लिख देते हैं CH3 CH2 BR इसकी reaction बच्चों मैं किस से करवानी है Mercurus Fluoride से करवानी है What is this is Mercurus Fluoride मैं यहां लिखूंगा नहीं मैं बोल रहा हूँ आप साथ साथ लिख लिजिए और notes में आपको दे रखा होगा Mercurus Fluoride से reaction करवाएंगे होगा क्या यह HG Mercurus Bromide जो होगा वो बाहर आजाएगा अगर मैं यहां 2 लगा दूं बैलन्स करने के लिए तो बनेगा क्या CH3 CH2 F CH3 CH2 F Fluorohethene What is this This is Fluorohethene 2 moles of Fluorohethene and resulting in the formation of HG2 BR2 What is this This is Mercurus Bromide This is Mercurus Bromide तो Fluorohethene बन रहा है हमारे पास Again, this is the special method which is used to prepare Fluorohelkene IDO के लिए Finkelstein Fluoroh के लिए Swartz reaction ठीक है जी दोनों Halogen Exchange में आते हैं सिरफ Halogen क्या कर रहा है Exchange कर रहा है Board Level के लिए important है एक बार लिख लिए खुद से Example लिखना मत भूलिएगा